कुनाल परार आपका स्वावत करता हूं इन ब्योंड टेक्निकल्स विद कुनाल में आज हम बैंक इप्टी इंडेक्स एनालिसिस करेंगे इसका चार्ट देखेंगे क्या मुमेंटम आने वाले दिनों में देखने को मिल सकती है उसे फिले दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आये तो प्लीस लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए विधियो फ्रेंग्स डिस्क्रिप्शन में हमने टेलिग्राम की लिंक दी है जहां पर हम डेली चार्ट एंड फ्रेस रिकमेडेशन देते हैं फीटर की लिंक दी है जहां आप हमें फॉलो कर सकते हैं जीफी डिमेट एकाउंट ओपन कर आ सकते हो एंड लाइफ्टर में रिसर्च सपोर्ड आपको मिल सकता है तो दोस्तों आएं बारे में बात करते हैं पिछले टेडिंग सेसल मे में आते हुए दिखा एंड जो ओपन लो था वो दोनों सेम था एंड उसके बाद इंट्राडे में हमें कैसी अच्छी खासी मोमेंटम देखने को मेरी दोस्तों आप देख सकते हो यहां पर कि यहां पे ओपन लो दोनों सेम था उसके बाद हमें एक कॉंसलिडेशन का फेस यहां पे दिखा आप देख सकते हो यह कॉंसलिडेशन का फेस था उसके बाद सड़न हमें एक बैंक निप्टी में एक स्पॉर्ट आते हुए दिखा जो पर में 20,400 के लेवल पे था बीस अजया 400 के लेवल पे एक स्पॉर्ट आने के बाद दोस्तों हमें एक प्रॉफिट कई आते हुअ लिखी और उसके बाद कपा जो लह है अब यहां पह सकते हो दूस्तों इसके बाट जो बहुत के बाद कडिर आसे फिल्फिद हमें एक अच्छी खासे मोमेंटम देखने को मिली एंच特 आप देख सकते हो दोस्तों की एक अफ़र राजिंग चैनल अपनी मुमेंट डिखा ही और काफी अच्छी मुमेंटम हमें देखनों को मिली एड़ एड़ हमें इंट्राडे हाई पे बैंक अपना प्लोजिंग दिखाया इसके साथ अगर दोस्तों मैं कुछ बैंक की बात परूँ काफी सारी वेंकों ने हमें एक अच्छी खासी रिकवरी हमें दिखाई दिखाई यहां पर मैं आपको एक और चीज दिखाना चाहता हूं यहां पर जो यह रेड लाइन है यहां पर यहां पर अच्छी महात हुई दिखी हमने पहले भी मुइंग आपको दिखा रहा हूं कि कैसे मुइंग अच्छी वर्क करती है और इंट्रादे चार्ट दोस्तों यहां पर अगेन आप देख सकते हों कि यह जो रेड लाइन है इस 50 मुइंग आवरेज या मुइंग यह उसका ही support लिया है इसके बाद काफी अच्छे मुमेंटम हमें दिखाई है यानि इंट्राइड चार्ट पे भी मुइंग अच्छे मुमेंटम दिखाई डेली चार्ट पे वुलिस ओपनिंग मारुपू जो टेंडर स्टिक्स बना आई इसके बाद काफी अच्छी रिकावरी में देखने को मिले तो दोस्तों आईए एक हम लॉंग बिल्टफ की पोजिशन तकरीम तकरीम पंदरा परसं से उपर की बनी है अगर आप पिछले कुछ दिनों की बात करोगे तो लगातार में देखने को मिला है जब भी में देखने को मिलता है उसी लेवल पे अच्छी खासी वालेटली हमें देखने को मिलती है आप यहां पर देख सकते हो मैंने यह आप एक सर्कल किया है 15.24 का वाई स्कॉर्ट हमें जब देखने को मिली अपको यहां पर पता चल सकता है दो आये ईंटरडे लेवल के हमारे में बात कर लेते हैं बैक निप्टी इंटरडे लेवल फॉर तुमोर्य ट्रेडिंग सेशन दोस्तों हमने जो हाई देखा था फ्राइड ट्रेडिंग सेशन में बैंक निप्री फ्यूचर का वो था 20728 एंड इस लेवल पे जो ब्रेकाउट लेवल आ रहा है उपर का वो है 20880 इफ बैंक निप्री सस्टेन अबो 20880 एक अच्छी खासी मुवमेंट है हमें बैंक निप बैंक निप्री में देखने को मिल सकती है जबकि उसी ताइम पर डाउसाइड पर जो सपोर्ट हमें दिखने को मिलेगा वह है 20750 का तो यह तो अगर 20880 के ओपर बैंक निप्री सस्टेन होती है तो प्लीज एक अच्छी खासी मुवमेंट अब हमें बैंक निप्री में 3700 202370 के निचे अगर बैंक निप्री सस्टेन होती है तो हमें एक डाउसाइड की प्रीक्ष के और वह द रिखने को मिल सकती है और उस टाइम पर जो रैजीस्टन्स हमें देखने को मिलेगा वो है 20,500 तो प्लिक्स दोस्तों ये लेवल नोट डाउन कर लीजिए और इंट्राडे परस्पेक्टिव और दोस्तों मैं आपको एक और बात बताना चाहूँगा कि हमने फ्राइडे के लिए जो इंट्राडे लेवल बताए थे अगर आपने उनको अब्सकर किया है तो आपको बता चलेगा लेकिन अगर आपने खरणे के लेवल ऑफ्जर तेंट पर प्रेंदिंग परसक्टिव रेकात हैं और आपको ये एक मैजिकल लेवल इसको आप फॉलो कर सक तो हो को ट्रेदिंग परस्पेक्टिव तो फ्रेंग्स अगरा को इवीडियो तो